आप सभी साधकों का स्वागत है। मैं Arvind Saxena बोल रहा हूँ। Sadhana जगत के रहस्यों तथा तथ्यों को जानने के लिए इस चैनल के प्रत्येक वीडियो को देखें और इसमें दी गई हुई प्रत्येक प्लेलिस्ट को भी देखें। अब ये जो वीडियो है, इसका टॉपिक है Pret Siddhi Itar Yoni Siddhi Karke Phanse Log Kya Karen. तो ये थोड़ा सा एक गंभीर विषय है ये, और ये इसके लिए जो है मैं बैकग्राउंड ग्रुप में भी जितने भी वीडियोस मैंने बनाए हैं इस चैनल में वो सभी महत्वपूर्ण हैं। इस चीज़ को पूरा तौर पर समझने के लिए सम और इससे पूरा छुटकारा पाने के लिए समस्या से विशेष रूप से इसमें एक जो सीरीज़ मैंने बनाई है प्लेलिस्ट में भी है, काला जादू, उसको देख लीजिएगा। और अघोर Sadhana रहस्य, इसको ज़रूर देखना है। और इसके बाद जो है उपाय के लिए जो है Sadhana पक्ष वाले जो हैं वाले जो सीरीज़ है उसमें भी आपको चीज़ें मिलेंगी। लेकिन अब मैं प्रारंभ ये करता हूँ कि Pret Siddhi और Itar Yoni Siddhi करके फंसे लोग क्या करें। पहली बात तो यह है कि जो Pret Siddhi और Itar Yoni Siddhi करके जो फंस गए हैं वो कुछ कर भी नहीं पाएंगे। वो तभी कुछ कर पाएंगे जब उनका थोड़ा बहुत भाग्य कुछ बचा होगा, क्योंकि ये, ये जो है जो मैं एक मैंने एक और इसमें जो है सीरीज़ जो है वो देखिएगा, उसमें उस असुर और सुर भाग एक भाग दो, और इसी में ही असुर सुर संग्राम। तो सुर और असुर के बारे में मैंने उसमें बताया है कि इस संसार में दो प्रकार के जो है आत्माएं हैं, और दोनों प्रकार की आत्माएं माता ने क्रिएट इसलिए करी गई हैं कि जो है इस दुनिया में दिव्य लीला होती रहे, और दोनों एक दूसरे का अपोजिट होते हैं। उसमें से जो असुर होती हैं यानी उनमें तामसिक गुण अधिक होता है, सत रज और तम तीन गुण होते हैं, उनमें तामसिक ज़्यादा होता है असुरों में। असुरों में जो होता है सात्विक गुण ज़्यादा होता है, बाकी गुण जो होते हैं वो कम होते हैं, यानी तामसिक और राजसिक कम होते हैं। तो जो असुर होते हैं उनमें चूंकि तामसिक गुण ज़्यादा होता है तो उसकी उनकी उनकी बुद्धि जो होती है वो तामसिक इंटेलेक्ट कहेंगे उसे, तामसिक बुद्धि होगी। और सुरों की जो होगी वो सात्विक इंटेलेक्ट होगी, सात्विक बुद्धि होगी। तो असुरों की जो तामसिक बुद्धि होती है उसके अंदर एक विशेषता ये होती है, तामसिक बुद्धि की विशेषता ये होती है कि व्यक्ति के पास जो होता है विवेक होता नहीं, शून्य होता है, विवेक शून्य, और वो हमेशा गलत रास्ता पकड़ता है। और उससे भी ज़्यादा अगली बुरी बात ये होती है कि वो उसको अपनी गलती कभी समझ में नहीं आती कि क्या वो गलती कर रहा है। वो वो लगातार सेम चीज़ को बार बार समझाया जाएगा कोई भाई तुम ये गलती कर रहे हो, इसको नहीं करो तो नहीं मानेगा वो। और हो सकता है कि अगर इसमें ज़्यादा उसमें तामसिक भाव हो तो जो समझाने वाले की हो सकता है उससे झगड़ा भी कर ले। ये तो असुर की बात हुई। सुर, जो सुर होते हैं उनमें ये बात होती है कि उनमें विवेक बुद्धि होती है और उनको वो गलती वो भी करेंगे क्योंकि मनुष्य हैं तो, लेकिन उनको गलती समझाई जाएगी, वो मानेंगे और फिर अपने आप को करेक्ट कर लेंगे और सही मार्ग पकड़ लेंगे। लेकिन ये असुरों में बात नहीं होती। तो ये जो है संसार में समय जो समय चल रहा है वो असुरों का चल रहा है। तामसिक गुण इसीलिए वृद्धि हो गई है पूरे विश्व में, ब्रह्मांड में। और तामसिक गुणों की वृद्धि होने के कारण जो होता है, जो होता है, युद्ध होते हैं, अपराध होते हैं, बीमारियां होती हैं, लड़ाई झगड़े होते हैं, विघटन होता है, अफवाहें फैलाई जाती हैं, घृणा फैलाई जाती है, ये सारी चीज़ें होती हैं। ये सब काम असुरों के हैं और वो उस चीज़ को, पूरे चीज़ों को कंट्रोल करने की कोशिश में रहते हैं कि वो मेरे नियंत्रण में हर चीज़ आ जाए। तो क्या होता है कि यदि कोई व्यक्ति जिसमें आसुरी शक्तियों का मतलब जिसको कहना चाहिए कि तामसिक गुण ज़्यादा हों, किसी भी वजह से स्वयं असुर हो सकता है या सुर होगा तो उसके ऊपर आसुरी शक्तियों का प्रभाव हो जाएगा। जितनी भी इनविजिबल शक्तियाँ होती हैं अदृश्य, वो समझ लीजिए कि सारी की सारी आसुरी शक्तियाँ ही होंगी। अब ये कोई सोचे कि नहीं वो मेरा किसी का भला करती होंगी, उसका करती होंगी, तो वो उनको आसुरी नहीं माना जाए, ऐसा नहीं होगा। क्योंकि अगर ऐसा होता कि वो सबका भला करने की उनको इच्छाएं होती यदि, तो फिर वो इसी तरह इधर योनि में गए क्यों? फिर वो मनुष्य योनि में रहते हुए अच्छे काम करते हुए समाधि की तरफ जाते हो। एक जन्म में नहीं जाते, दो जन्म में जाते, तीन जन्म में जाते, जाते तो, तो क्योंकि मरने के बाद जो है इधर इधर योनि में जाते हो। तो ये बिल्कुल क्लियर समझ लेना चाहिए कि इतर योनि में किसी का भी के ऊपर प्रभाव होगा तो उसके अंदर तामसिक बुद्धि का उत्पन्न हो जाएगी। तो सुर लोग भी में भी अगर तामसिक बुद्धि उत्पन्न हो गई, तब ये तामसिक बुद्धि जिसके पास होगी वो जो होगा ये Pret Siddhi और इतर योनि सिद्धियों के को हासिल करने में जाएगा। क्योंकि इन सिद्धियों को हासिल करने का बेसिक एम क्या है कि जल्दी और तत्काल जितना शीघ्र हो सके हमने कुछ ऐसी ताकत हासिल कर लें जिससे हमें हम अपनी भौतिक इच्छाओं की पूर्ति कर सकें। क्योंकि ये इतर योनियाँ जो होती हैं ये आध्यात्मिक इच्छाओं की पूर्ति तो कभी कर नहीं सकती, क्योंकि स्वयं में कभी आध्यात्मिक रहे नहीं है, तो ये दूसरे को क्या आध्यात्मिक ज्ञान दे पाएंगे।
तो ये इनके द्वारा जो है केवल एक अपनी भौतिक इच्छाओं की पूर्ति के लिए ये साधनाएं जो कि करी जाती हैं, और इनको करने के लिए क्योंकि ज़्यादा इनमें विशेष प्रयत्न नहीं करना पड़ता, वो इस काल का प्रभाव है, समय का, ये जो कलयुग है उसका प्रभाव है। कलयुग के और योगों की जानकारी के लिए एक मेरा वीडियो है भगवान का कालक्रम, उसको भी देख लीजिएगा और समझ में आ जाएगी बात। तो आज के समय में क्या है कि ये जो इतर योनियाँ जितनी भी हैं ये बहुत ही नज़दीक मनुष्यों के हैं और वो उनके जीवन में चाहती है कि उनके अंदर में प्रवेश कर जाएं। और प्रवेश करने के लिए ज़रूरी होता है कि वो मनुष्यों के द्वारा कुछ गलतियाँ हो जाएं। गलती मतलब उसके कर्म जो है कुछ क्षीण हो जाए, पुण्य फल क्षीण हो जाए, उसका गलत काम उससे कुछ करा दिए जाए। जैसे ही वो कर गए एक क्रिटिकल लेवल से ज़्यादा उसके पुण्य नष्ट हो गए तो ये उतर योनियाँ उसके जीवन में प्रवेश कर जाती है। लेकिन यहाँ पे मैं सिद्धि की बात बोल रहा हूँ, इसमें तो वो वाली बात हो गई कि एक व्यक्ति के मन में आया कि चलो मैं ये जो हूँ जो हूँ एक भौतिक सफलता प्राप्ति जो कि शीघ्र मुझे मिल जाए, उसके लिए मैं एक इतर योनि और प्रेत योनि सिद्धि कर रहा हूँ। तो पहली बात उसके मन में क्यों आया? या तो स्वयं असुर है वो, या आसुरी शक्तियों ने उसको प्रभावित किया, अगर सुर है तो, कि तुम ये करो। और फिर वो करने की उसके जो भी विधि विधान ढूंढेगा करेगा। रही बात यह कि चूंकि ये खुद ही लालायित रहती हैं इंतर योनियाँ प्रेत शक्तियाँ किसी के जीवन में प्रवेश करने के लिए, ये खुद ही मार्ग बनवा देती हैं, बना देती हैं। और मंत्र तो इनके लिए समझ लीजिए जैसे लिफाफे जैसा हो गया, एक आवरण छोटा सा, एक फॉर्मेलिटी समझ लीजिए। ये खुद ही तैयार बैठे हैं कि हम हमको कोई बुलाए हम घर में घुसे। तो खैर जो भी उन्होंने कहीं से भी कोई मंत्र निकाला, वो जो भी मंत्र हो उसके बारे में मैं चर्चा नहीं करूँगा। हाँ, उन्होंने उसको विधि को किया और शीघ्र कहना चाहिए, अति शीघ्र, और इनको Pret Siddhi मिल गई या Itar Yoni Siddhi मिल गई जिसने भी करी। अब वहाँ से उसका जो है जीवन का जो है पतन होना प्रारंभ। लेकिन उसको समझ में नहीं आया क्योंकि वो आसुरी शक्तियाँ हैं जिन जो जिन जिन जिनकी उसने सिद्धि करी है, वो हमेशा एक प्रेरणा देंगे कि नहीं तुम बहुत ताकतवर हो गए हो, तुम्हारी ताकत बढ़ गई है, अब देखो तुम्हारे कितने काम बनने लग गए, जो काम पहले नहीं बन पाते थे अब देखो खटाखट बन रहे हैं। और तो उसकी वजह से ये चूंकि माइंड का पूरा कंट्रोल कर लेंगी ये, तो इसलिए उस व्यक्ति को समझ में कभी नहीं आएगा। ये रूल हमेशा याद रखिएगा कि हु कंट्रोल्स हुम, कौन किसको कंट्रोल करेगा। जिसके पास ज़्यादा ताकत होगी वो कम ताकत वाले को कंट्रोल करेगा। जिस व्यक्ति ने Pret Siddhi या इतर योनि सिद्धि करी है, उसके पास ज़्यादा ताकत इन प्रेत सिद्धि, प्रेतों से और इतर योनियों से ज़्यादा नहीं होगी। वो बहुत कमज़ोर दिमाग का होगा, कमज़ोर व्यक्तित्व होगा, उसकी आत्मा बहुत कमज़ोर होगी। नहीं तो वो इस तरफ जाता ही क्यों? अगर शक्तिशाली आदमी होता, आत्मा शक्तिशाली होती, पुण्य बलवान होते, तो वो आध्यात्मिक उन्नति के लिए एक बड़ी विशेष साधनाएं करता वो, उच्च कोटि की साधनाएं करता, इस तरीके की निम्न कोटि की साधनाएं नहीं करता वो। क्षुद्र योनियों के लिए जो अपने जीवन को नष्ट करने की तैयारी कर रहा है वो, दुर्भाग्य उसके सर पे होगा, इसलिए वो इस तरफ जाएगा भी। तो खैर, मतलब कहने का यह है कि इतर योनि जो है और प्रेत जो है उस व्यक्ति को कंट्रोल करेंगे जो सोचता है कि मेरे को सिद्धि मिल गई हो। कितनी मजाक की बात है कि उसको लग रहा है कि मुझे सिद्धि मिल गई, जबकि वो तो चंगुल में आ गया। प्रेतों को बेसिकली इसकी सिद्धि मिल गई, इस आदमी को, अपने मूर्ख आदमी को अपने चंगुल में ले लिया है। अब होगा क्या कि उसके काम भी बनेंगे, जो शक्तियाँ होंगी काम करेंगी। काम करने के बाद जो है उसको अच्छा भी लगेगा कि हाँ मेरे बहुत सारे काम हो रहे हैं। ऐसे लोग आगे चल के जो है गुरु भी बनने की तैयारी करते हैं कि और लोगों को, कमज़ोर दिमाग वाले लोगों को पकड़ लें, प्रभावित कर लें, और वो उनमें भी इतर योनियाँ यही मदद करती हैं प्रेत कि आओ भाई मेरे पास आओ, मैं भी तुमको सिखाता हूँ, गुरु बन गया हूँ। और इस तरीके से वो जो होता है ना, कैंसर फैलने लगता है समाज में। ये बहुत ही गंदा और विशेष सर्किल है कि ना, ये जो फंस गया दलदल की तरह से वो नीचे ही जाएगा। और ये Pret Siddhi वालों के जो साथ में भी आएगा उसका माइंड भी वो करप्ट ही कर देंगे वो, और उसको भी Pret Siddhi की तरफ धकेल देंगे। अब क्या होगा, जब कोई काम दुनिया में फ्री नहीं होता है, कोई सोचे कि इस दुनिया में हम, कोई व्यक्ति सोचे कि हम इतर योनियों से काम करा लेंगे, फ्री में करा लेंगे, वो नहीं होगा। अब ये सोचने की बात है, कुछ लोग कहते हैं कि नहीं चलो मैं बकरा दे दूंगा, कोई मैं इनको क्या होता है मुर्गी दे दूंगा, या कोई और बलि दे दूंगा, या कोई मिठाई दे दूंगा, या और कुछ कर दूंगा इनके लिए, और इनको मैं अपने साथ में रखे रहूँगा। ये बहुत ऐसे लोग हैं कि बस एक मुर्गी से, एक बकरे से ये हमारे चंगुल में रहेंगे, मतलब हमारे कंट्रोल में रहेंगे। तो गलत सोचता है वो, कभी भी नहीं रहेंगे इससे। ये सोचना कि हम एक छोटे छोटी चीज़ें देखें इनको और बड़े बड़े काम करा लें, तो वो भी जो है प्रेत जो योनि में पहुँचे हुए वो भी कोई मूर्ख थोड़ी है कि कर लेंगे वो। वो वो क्या करते हैं, उस व्यक्ति का स्वयं का जीवन में उसके जो प्राण शक्ति होती है उसका भक्षण करते हैं। ये बात आपको कहीं जल्दी नहीं मिलेगी, आपको वेदों में मिलेगी, वेदों की संहिता में मिलेगी। इसके लिए भी मैंने कुछ वीडियो बनाए हैं अदृश्य संसार के बारे में, उनकी भी प्लेलिस्ट में आप देखिएगा, मिलेगा आपको। राक्षस, राक्षसनी, पिशाच, इन सबों के बारे में वेदों संहिताओं में वर्णन है और इनसे कैसे छुटकारा पाया जाए उसका भी वर्णन है। क्या करते हैं, किस तरीके से प्राण शक्ति को खाते हैं, किस तरह से रक्त को पीते हैं, किस तरीके से घर में बीमारी लाते हैं, किस तरह से विघटन करते हैं, किस तरह अन्याय को जन्म देते हैं। तो पहले तो वो आदमी जिसने की सिद्धि, उसकी नष्ट होने की प्रक्रिया प्रारंभ हो जाएगी। उसकी प्राण शक्ति को भक्षण करेंगे। अब प्राण शक्ति भक्षण होगी तो कमज़ोर होगा वो, लेकिन उसको कमज़ोर होने नहीं देंगे, तो उसको अपनी शक्ति फिर से कुछ इंजेक्ट करेंगे उसमें, तो उसको लगेगा नहीं मैं सीधा खड़ा हूँ। ये पता कैसे चलेगा कि उसकी प्राण शक्ति समाप्त हो रही है? यदि मान लीजिए एग्जाम्पल बता रहा हूँ, इन सारे प्रेतों को निकाल के बाहर फेंक दिया जाए, उस व्यक्ति के जीवन से दूर कर दिया जाए, तो ये व्यक्ति कोलैप्स कर जाएगा, बिस्तर से नहीं उठ पाएगा ये। वो तो खैर बात की बात हो गई कि जब प्रेत प्रभावित व्यक्ति से प्रेत को हटाया जाता है तो वो किस तरीके से कोलैप्स करता है, वो गिरता है वो। एक तो ये बात हुई। दूसरी, उस व्यक्ति के परिवार के सदस्यों को भी नहीं छोड़ा जाएगा। पत्नी, बच्चे और भी जो घर में रह रहे होंगे, सबको इसी तरीके से विनाश की तरफ धकेल देंगे सब प्रेत योनियाँ और प्रेत और ये इतर योनियाँ। मतलब आप समझ लीजिए कि कितनी बड़ी भारी विनाश की तैयारी हो गई। इसके बाद भी, भी क्रम नहीं रुक रहा है। जो पितर होते हैं कई, जिनकी भी मुक्ति नहीं होती, वो भी घर में रह रहे होते हैं साथ में, उनको भी छोड़ देनी है, उनको भी जैसे जैसे बंधक बना लेंगे और फिर वो एक उनका और उनका दोस्ती बनने लग जाएगी। और फिर वो क्या कहा जाए उसके के बारे में कुछ मतलब ये डिटेल में नहीं बताया जा सकता कि क्या होगा, लेकिन यही होगा कि वो प्रेतों को जमघट्टा लगने लग जाएगा और वो व्यक्ति जो है धीमे धीमे, इसको कहते हैं ना, जब पैशाचिक शक्तियों का <clears throat> प्रभाव बढ़ेगा तो व्यक्ति के अंदर में वो बात आती है जिसको कहते हैं ना कि बहुत कॉन्फिडेंस कि मैं कुछ भी कर दूंगा, कोई मेरे सामने टिक नहीं सकता, ये लैंग्वेज उसकी हो जाएगी। उसको कभी समझ में नहीं आएगा क्योंकि वो तो बहुत आगे गहराई में गड्ढे में चला गया वो। तो जो मैंने अभी ये बात, वीडियो का टाइटल है Pret Siddhi Itar Yoni Siddhi Karke Phanse Log Kya Karen. अब इतनी बात अगर मैंने चर्चा कर दी है तो आप लोग सोच रहे होंगे कि अगर कोई ऐसा फंस गया आदमी तो निकलेगा कैसे।
बिल्कुल सही बात है, कैसे निकलेगा? केवल वन परसेंट चांस है। और वन परसेंट चांस क्या है कि यदि उसके घर में उसने तो वो तो वो तो वो तो गया आदमी, लेकिन मान लीजिए घर के सदस्य और हों, कोई परिवार में पत्नी, बच्चे या और घर वाले माता पिता या कोई भी जो हो साथ में रह रहे हों उसके, या कुल वंश में कुछ अच्छे उसके पितृ लोग हों कि उन्होंने अच्छे पुण्य करे हों और वो पुण्य अभी बचे हों, तब वो व्यक्ति के मन में आएगा, किसी समय एक थोड़े सेकंड के लिए आएगा या मिनट के लिए आएगा या घंटे भर के लिए आएगा, आधे घंटे के लिए आएगा, इससे ज़्यादा नहीं आएगा, क्योंकि जैसे ही दिमाग की खिड़की खुलेगी और उसमें से अच्छी स्वच्छ हवा आएगी बाहर से कि भाई तुम यहाँ फंस गए हो, निकलो यहाँ से, तो तुरंत ये प्रेत शक्तियाँ और त्रियोनी शक्तियाँ उसको फिर से दरवाज़ा बंद कर देंगी उसके दिमाग का, और उसको फिर से वापस वही कर देंगी, नहीं तुम जैसे हो वैसे बहुत अच्छे हो। लेकिन मान लीजिए कि एक परसेंट चांस मान लेंगे उसके मन में आ गया है कि हाँ भाई मैं यहाँ से मुझे निकलना है, या मान लीजिए उसके मन में नहीं आया, उसकी पत्नी के मन में आया, या घर में किसी सदस्य के मन में आया, तो क्या करेंगे? ये बहुत ही कॉम्प्लेक्स खेल है और इस जो शक्तियाँ हैं इनसे निपटने के उपाय जो हैं, ये मैंने जो Sadhana पक्ष में जितने वीडियोज़ हैं वो सारे के सारे बेसिकली इन्हीं के उपाय हैं। उनमें से एक वीडियो नंबर 125 है, तारा Sadhana रहस्य, उसको देखिएगा, उसमें भी कई चीज़ें मिलेंगी आपको। वैदिक मंत्रों का उपयोग और तारा Sadhana, इन दोनों को कंबाइन करना पड़ेगा, तब जाके ये निकलेंगी। कैसे निकलेंगी वो सब बातें मैं डिटेल में उसे बता दी हैं, यहाँ बताऊंगा तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। तारा का मतलब है तारने वाली, एक बात ध्यान रखना है। और वैदिक मंत्रों में कौन-कौन से मंत्रों का उसके अंदर इस्तेमाल किया गया है वो रखना है। एक तो दीर्घायु वाले वीडियो ज़रूर देखिएगा, जो वैदिक दीर्घायु Sadhana वाली वीडियो है उसमें, क्योंकि ऐसे व्यक्ति से जब भी ये शक्तियाँ बाहर जाएंगी तो उसको अपने साथ खींच के ले जाने की कोशिश करेंगी, उसको मारने की कोशिश करेंगी, या फिर उसके परिवार के किसी सदस्य को मारने की कोशिश करेंगी, या फिर उसके घर में बीमारी लाने की कोशिश करेंगी, या आसानी से छोड़ेंगी भी नहीं। तो इसलिए रोग मुक्ति Sadhana, वैदिक रोग मुक्ति Sadhana, ये वीडियो बना हुआ है। वैदिक दीर्घ दीर्घ मतलब आयु के लिए जो है Sadhana, वो भी वीडियो बना हुआ है, उसको देखिएगा। और Sadhana पक्ष में सब मिल जाएंगे, उनको सबको देख के पूरी तैयारी जब हो जाए मेंटली, तब Sadhana प्रारंभ करनी है। और फिर एक बार Sadhana प्रारंभ करनी है तो लगातार करनी है, फिर एक दिन भी नागा नहीं होना है।
बाकी साधना पक्ष में मैं धीमे धीमे अपडेट भी कर रहा हूँ वीडियोस को, जो कि रिलेवेंट हो साधकों के लिए, कि तो वो उनको देखना है, उनमें से जितनी भी साधनाएं हैं जो कि उसके अंदर उनको समझ में आ रही, जो मैंने बताई, इन साधनाओं को विशेष रूप से देखना है। बाकी इनमें से जो भी उचित लगती है उनको करना है अपनी परिस्थितियों को देखते हुए। वैदिक मंत्रों को अलावा, मतलब प्रारंभिक रूप से बता रहा हूँ, प्रारंभिक रूप से वैदिक मंत्र तुरंत कवच का काम कर देंगे, किसी के लिए भी करते हैं, उसको छोड़े बिना ये समस्या समाप्त नहीं होगी। मैं फिर एक बार रिपीट कर रहा हूँ इस बात को। केवल सोचा कि तांत्रिक मंत्रों के पास से मैं कर लूँगा तो नहीं होगी। और रही बात ये कि किसी हम और बड़े तांत्रिक को ढूंढ लें तो फिर तो आप समझ लीजिए कि और खेल खराब होना है, क्योंकि फिर ये शक्तियाँ, उसकी शक्तियाँ, तांत्रिक की शक्तियाँ दोनों मिल के फिर वो जो और गंदा खेल खेलेंगी तो केस जो ना ख़राब होने के और ख़राब ही होता चला जाएगा। वो किसी के पास नहीं जाना है, जो कुछ करना है स्वयं घर में करना है। ये सारी चीज़ें आपको इन वीडियो जो मैंने बताया, वीडियो नंबर 125 तारा साधना रहस्य में, और बाकी साधना पक्ष में जो वीडियोज़ हैं आयु वाले, रोग मुक्ति वाले, इनको विशेष रूप से देखना है। बाकी और सारी चीज़ों को भी देखना है, तभी इसमें कुछ समाधान संभव है, नहीं तो कुछ संभव नहीं। क्योंकि अंत में क्या होता है, अगर इसका समाधान नहीं किया जाए इस समस्या का, तो वो व्यक्ति को क्या होता है कि वो उसकी डेथ के बाद में, पहले तो वो उसकी आयु देखो जैसे जैसे प्राण उसके क्षीण होते चले जाएंगे, आयु भी कम होती जाएगी। ये बात भी वेदों की संहिताओं में है। तो आयु कम होती चली जाएगी तो क्या करेंगे कि उसकी मृत्यु भी कम होती, मतलब जल्दी आएगी उसकी। और ये फिर ये ताक में बैठे रहते हैं प्रेत योनि वाले, Pret Siddhi, प्रेत लोग जो हैं और इतर योनि, उसको अपने साथ में मार के ले जाएंगे और वहाँ ले जाके उसको अपना दास बना के काम कराएंगे। अभी यहाँ पे ये सोचता है कि मैं अभी जब तक ये जिंदा है व्यक्ति कि मैंने सिद्धि कर ली और मैं इतर योनियों और प्रेतों से काम करा रहा हूँ, ये इसके मन में एक भ्रम है। मरने के बाद इसका उल्टा होना है, ये काम करेगा उन प्रेत योनियों के, लेकिन वो तो मरने के बाद पता चलेगा। जब तक इतनी मन में प्रबल अहंकार बना रहेगा कि ये प्रेत प्रेतों के और इतर योनियों के द्वारा कि भाई तुम तो भगवान बन गए हो तो कुछ भी कर सकते हो किसी का, तब ये बातें अगर उसको बताई जाए तो उसको तो कुछ मतलब मजाक से लगेगा, वो बहास उड़ाएगा इसको। तो वो तो खैर अलग बात हो गई, लेकिन ये मतलब अंत इसमें बहुत ख़राब होना है, इसलिए इसका उपाय निश्चित रूप से कर लेना चाहिए जितना जल्दी हो सके। और कम से कम वो व्यक्ति ना भी करने की स्थिति में हो, कितना कंट्रोल उसका प्रभावित हो, उसके मन में कितना मतलब कोई जल्दी से आएगा भी नहीं और उसको कंट्रोल होगा इतर योनियों और प्रेत योनियों का, तो उसके घर परिवार के सदस्यों को ये उपाय अवश्य करने चाहिए।
अपने घर को ही इन जो भी साधनाएँ हैं, प्रॉपरली साधनाएँ हैं, वेदोक्त साधनाएँ हैं, उनको करना चाहिए, तभी समस्या से छुटकारा मिलेगा। और कभी भी भूल के प्रेत योनि या Pret Siddhi और इतर योनि सिद्धियों से के पास नहीं जाना चाहिए, ना इनके बारे में सोचना भी चाहिए, न किसी सीखने के मन में आना चाहिए, न किसी सिखाने वाले के पास जाना चाहिए। ये मतलब एक बहुत ही एक ऐसी चीज़ है जो कि जीवन को सत्यानाश ही करती है और कुछ नहीं करती, मिलता कुछ नहीं है। ये वो वाली बात है कि कि आपको जैसे शॉर्ट साइटेडनेस वाली बात है कि अभी चलो मुझे तुरंत गेन हो गया कुछ, लेकिन बाद में पूरी ज़िंदगी नष्ट हो गई, पूरी पीढ़ी नष्ट हो गई, पीढ़ियों की पीढ़ियाँ नष्ट हो गई। कई बार तो ऐसा भी होता है कि वो व्यक्ति जब मर जाता है तो वे प्रेत उसको अपने साथ ले जाते हैं, और तब भी कुछ लोग उनके जो कि घर में आ जाते हैं और रहने लगते हैं, खाने पीने लगते हैं, तो उस परिवार में तब भी अपना इंटरफेरेंस और दखल रखते हैं वो, यानी उसकी अगली जनरेशन को भी बर्बाद करने की कोशिश करते हैं। तो ये एक ऐसा विषय है जो सही साधक होंगे तो ये मेरा पूर्ण विश्वास है कि वो कभी भी Pret Siddhi और Itar Yoni Siddhi की तरफ नहीं जाएंगे, ये मेरा विश्वास है। लेकिन यदि कोई ऐसा हो जो कि इस तरफ में चला गया हो और उसको अब समझ में आ गया हो एक सेकंड के लिए भी कि हाँ मुझे छुटकारा मिलना चाहिए, तो उसको भी छुटकारा पाने का प्रयत्न तुरंत करना चाहिए। और वो क्या करे, ये मैंने आपको बात बताई, वो ये बात समझ लें एक अंत में एक बात कि, और वो सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो ऊपर वाली शक्ति है वो आपको नीचे वाली शक्ति से नीचे वाली परिस्थिति से उठा देगी, यानी बड़ी शक्ति छोटी शक्ति को कंट्रोल कर सकती है। तो मैंने आपको जो तारा Sadhana रहस्य बताया, माँ तारा की पूजा आप करेंगे, Sadhana ठीक से करेंगे, वो सब वीडियो में दिया 125 में, तो माँ तारा आपको ऊपर खींच देंगी इन सब सारे प्रेत योनियों से जो आप जंगल में फंसे हैं। ऊंची शक्ति की Sadhana करनी पड़ेगी, महाविद्या की Sadhana करनी पड़ेगी, वेदों की वेदों के सूक्तों की Sadhana करनी पड़ेगी। ऊंची शक्ति नीची शक्ति को कंट्रोल कर सकती है। अब नीची शक्तियों को कंट्रोल करने के लिए फिर नीची शक्तियों के पास जाएंगे तो कंट्रोल नहीं होने वाला है। इसलिए किसी तांत्रिक, ओझा और किसी आदमी से पूछने की ज़रूरत नहीं है किसी से, क्योंकि ख़ास तौर पे पता चल जाए कि ये आदमी Pret Siddhi वाला है तो, तो उसको तो वैसे ही प्रणाम करके निकल जाना चाहिए वहाँ से, कोई मतलब नहीं, कुछ फल नहीं मिलने वाला। तो ऊंची शक्ति के शरण में जाएं और इन सारी पैशाचिक शक्तियों पे तभी विजय हासिल हो सकती है। आसान रास्ता नहीं है, लेकिन रास्ता है। असंभव जीवन में कुछ नहीं है। जब हमारे घर में वेद हैं, हमारे घर में माँ तारा है, उनकी Sadhana होती है, तो फिर डरने की क्या बात है।
ठीक है, संघर्ष होगा, लेकिन जीत उसी की होगी जो वेदों की शरण में है, मातारा की शरण में है, महाविद्याओं की शरण में है, वो जीतेगा। ये तो निश्चित मान लें। ये साधनाएं आपको समाधि तक ले जाती, कोई अपने सामने अवरोध को टिकने नहीं देती। तो ये क्या है, ये लोग क्या है टिकने वाले, ये प्रेत और इधर योनियाँ। तो मन में भय नहीं होना चाहिए जब आपके पास स्ट्रॉन्ग साधनाएं हैं। तो आशा करता हूँ कि आप सब लोगों को जानकारी अच्छी लगी होंगी। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।